आपके पास भी रखी हुई है घर में कुछ इस तरह की ग्रोसरी पॉलीथीन तो दोस्तों ये वाला आइडिया आप मेरे कहने से एक बार ज़रूर देखिएगा, आपको बेहद पसंद आने वाला है। जो आपको बना के दिखाने जा रही हूँ ना, अगर आप इसे मार्केट में देख लेंगे तो आप तुरंत खरीदोगे, क्योंकि बनने के बाद बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगने वाला है, एकदम ज़ीरो बजट में होने वाला है। जितने भी पॉलीथीन है सब समेट लीजिएगा, इकट्ठे कर लीजिएगा और उनको कुछ इस तरीके से फोल्ड कर दीजिएगा जैसे मैं फोल्ड कर रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, बनाऊंगी ना तो आप खुद कहोगे कि हम भी फटाफट बना लेते हैं। अब जितनी पॉलीथीन थी मेरे पास सब मैंने फोल्ड कर ली हैं और आपको मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत भी नहीं है। ये देखिए दोस्तों, हमारी फोल्ड हो चुकी हैं सारी के सारे पॉलीथीन। अब मेरे पास रखा हुआ था एक ही मिठाई का थैला, तो इसको भी मैं इसी में यूज करने वाली हूँ क्योंकि इससे तैयार करूँगी मैं बेस। अब इसके चारों तरफ मैं सिलाई लगा देती हूँ ताकि ये खिसके ना। और इसके बाद हम करेंगे क्या, मैं आपको बताती हूँ दोस्तों। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर वीडियो थोड़ा सा भी आज का अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, घंटे को दबाकर ऑल पर सेट जरूर कीजिएगा ताकि जब भी कोई नई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो का लाभ सबसे पहले उठा पाएँ और अपने घर के लिए अच्छी अच्छी चीज़ें बना पाएँ एकदम जीरो बजट में। यहाँ पर मैंने ये कपड़े वाला जो थैला था ये रख लिया है और इसके ऊपर मैंने ये सारी की सारी पॉलीथीन सिल देनी है कुछ इस तरीके से। अब मैं इसको पलट रही हूँ, एक साइड से हमें थोड़ा सा पलटते जाना है, फिर हमें दूसरी पॉलीथीन लगा देनी है। तो ये जो ना सिलना बहुत ज़्यादा आसान होता है, ये नहीं कि इस पर मशीन नहीं चलेगी, मशीन बहुत बढ़िया चल जाती है इस पर और मशीन आपकी ख़राब भी नहीं होगी, क्योंकि मैं तो ये सारी चीज़ें बनाती रहती हूँ अपने घर में, इसीलिए मैं आपके साथ आइडिया भी शेयर कर देती हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैंने हर एक कलर के पॉलीथीन इसमें लगा लेनी है, जितने भी कलर मेरे पास थे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से हमने पूरे थैले में ये पट्टियाँ अटैच कर लेनी है। अब हमें करना क्या होगा, इसकी लेयर खोल देनी होगी क्योंकि ये फोल्ड थी। इसकी लेयर खोलते हुए हमें लगाने होंगे इसमें पतले पतले से कुछ कट। अब आप इसमें कट थोड़ा सा ध्यानपूर्वक लगाइएगा, सिलाई नहीं कटनी चाहिए दोस्तों, सिलाई कट जाएगी तो पोलोथीन आपकी निकल जाएगी। फिर देखिए कितने अच्छे से मैं इसमें कट लगा दे रही हूँ और यकीन मानिए आपको बनाने में भी इसे बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। और जब आप बना लोगे तो आप तो खुश होने वाले ही हो, घर में जो भी देखेगा आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा। अब देखिए इस तरीके से हमने इसमें कट लगा देने हैं और इसकी लेयर को खोल देना है थोड़ा सा। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपने सारी की सारी पॉलीथीन की जो पट्टियां हैं कट कर लेनी है। ये देखिए तो है ना कितना आसान तरीका, और आपका भी मन कर रहा होगा कि आप भी इन्हें बना लें, तो बिल्कुल बनाइएगा दोस्तों। जब बना लोगे ना तो आके मेरी वीडियो में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपके कमेंट का वेट करूँगी कि आपने बनाया है या नहीं बनाया है, और बनाया है तो कैसा बना है। ये देखिए, पहले ग्रीन पॉलीथीन लगाई, फिर मैंने वाइट लगाई, येलो लगाई और ये नीली वाली लगाई। ये गुलाबी भी मैंने लगा दी। बस इतने ही कलर मेरे पास थे, अगर और ज़्यादा कलर होते, लाल कलर और होता तो वो भी मैं इसमें ऐड कर देती। लेकिन यकीन मानिए दोस्तों, बनने के बाद बहुत ही सुंदर लग रहा था और एकदम गुदगुदा बना था एकदम। इसकी जो मोटाई थी वो काफ़ी थी, क्योंकि इसमें जो हमने पॉलीथीन की लेयर लगाई थी फोल्ड करके, तो वो काफ़ी सारी लेयर थी, इसीलिए जो इसकी मतलब कि ऊंचाई है काफ़ी अच्छी हो गई है, काफ़ी मोटा ये हो गया है। अब चाहे तो आप इस पे बैठिए, चाहे आप इसे टेबल पे डाल दीजिए या फिर कहीं पे भी डाल दीजिए, ये देखने में बहुत सुंदर लगने वाला है। तो ये लीजिए दोस्तों, जितनी भी एक्स्ट्रा कटिंग थी करने के लिए, इसमें जो एक्स्ट्रा निकला हुआ था पोलोथीन का पार्ट, वो सब मैंने काट करके हटा दिया है। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग हमने इसे दे दी है और सारे के सारे जो इसकी लेयर थी मैंने इस तरीके से खोल दी हैं। अब आप खुद देख पा रहे होंगे दोस्तों, आपको देखने से पता चल रहा होगा कितना एकदम गुदगुदा सा ये बनके तैयार हो चुका है। मेरे घर में इसे देख के सब खुश हुए थे। आप बनाइए, आपके घर में भी सब आपकी तारीफ़ करने वाले हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये है इसका फाइनल लुक और आप देख पा रहे होंगे, देखने के बाद आपको खुद ही समझ में आ गया होगा कि ये कितना अच्छा बनके तैयार हो जाता है। तो घर में हमारे पॉलीथीन इजीली मिल जाती हैं, इकट्ठा करके रखिएगा और आप भी इसे बना लीजिएगा, चाहे बड़ा बनाइए चाहे छोटा बनाइए। आगे दीजिए दोस्तों, बाय बाय।